हेलो स्टूडेंट्स, आपको नंबर सीरीज का एक क्वेश्चन गिवन है जिसमें पाँच, पंद्रह, इक्यावन और एक सौ अट्ठावन है। अगर मेरे को पाँच से पंद्रह पर पहुंचना, पंद्रह पर पहुंचना है तो तीन से गुणा करना पड़ेगा। उसके बाद में अगर सोलह तक पहुंचना है तो एक जोड़ना पड़ेगा। इसी कंडीशन को हम आगे चेक कर पा रहे हैं तो सोलह तिया अड़तालीस, इक्यावन तिया एक सौ तिरपन, तो हमें तीन से तो हमें गुना करना पड़ेगा अगर हमें सीरीज को आगे तक बढ़ाना है और क्वेश्चन मार्क को फाइंड आउट करना है। तो कैसे सोल्व करेंगे तो देखते हैं। सबसे पहले फाइव को हमें अगर तीन से गुना कर दिए तो हमारा कितना आ जाएगा, पाँच तीन पंद्रह आ जाएगा और पंद्रह में एक जोड़ दिया जाए तो हम सोलह पर पहुंच जाएंगे। इसी प्रकार से आगे बात की जाए, अगर सोलह को तीन से गुणा कर दिया जाए तो सोलह तीन अड़तालीस हमारा हो जाएगा, तो इक्यावन तक हमें पहुंचना है तो तीन इसमें हम जोड़ देंगे। इसी प्रकार से हमें अगर इक्यावन को हमें तीन से मल्टीप्लाई करें तो हमारा कितना आ जाएगा, ये हमारा एक सौ तिरपन आ जाएगा। अगर इसमें पाँच जोड़ दिया जाए तो हमें एक सौ अट्ठावन पर पहुंच जाएंगे। इसी प्रकार से आगे हम देखें, अगर एक सौ अट्ठावन को हमें तीन से गुना करें और इसमें अब कितना जोड़ेंगे, इसमें हम सात जोड़ेंगे क्योंकि वन से थ्री टू का गैप है, थ्री से फाइव टू का गैप है और फाइव से सेवन में भी टू का गैप है। तो वन फिफ्टी एट को हमें थ्री से अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये हमारा चार सौ चौहत्तर आ जाएगा और चार सौ चौहत्तर प्लस सात हम जोड़ देंगे तो हमारा कितना आ जाएगा आंसर, चार सौ इक्यासी आ जाएगा, जो कि हमें क्वेश्चन मार्क के फाइंड आउट करना है। है आपका दिए गए figure में कितने त्रिभुज है ये आपको फाइंड आउट करना है। तो एक छोटी हम आकृति लेते हैं, इस वाली आकृति में हम त्रिभुज काउंट करते हैं। तो छोटे त्रिभुज आपके एक दो तीन चार है, तो चार का हम दुगना करेंगे तो चार दूनी आठ हो जाएगा। तो इसमें त्रिभुजों की संख्या कितनी है, आठ है। तो आठ त्रिभुज आपके यहाँ पर है, आठ यहाँ पर है, आठ आपके यहाँ पर है और आठ आपके यहाँ पर है। तो figure में आठ चौके कितना त्रिभुज है, बत्तीस आपके त्रिभुज बन गए इस वाले figure से। सिमिलर हम बात करते हैं, ये वाला figure है और ये वाला figure आपका आपस में जुड़ रहा है, उससे कितने त्रिभुज बनेंगे। तो यहाँ पर आपने देखा आपका ये वाला त्रिभुज बनेगा, इसी प्रकार ये उल्टा वाला त्रिभुज बनेगा, तो यहाँ से दो त्रिभुज और बन जाएंगे। इसी प्रकार ये वाला त्रिभुज बनेगा और इसके उल्टे वाला त्रिभुज बनेगा, तो यहाँ से भी आपके दो त्रिभुज बन जाएंगे।
इसी प्रकार ये ऊपर वाला जब ये figure इसमें अटैच होगा तो आपका ये वाला त्रिभुज बन जाएगा, जो कि त्रिभुज एक हो गया। इसी प्रकार इसके उल्टे वाला त्रिभुज बन जाएगा, जो कि figure टू हो जाएगा। तो टोटल त्रिभुज यहाँ पर कितने हो जाएंगे आपके, आठ चौका बत्तीस हो गया, दो और दो यहाँ पर बन गए तो ये आपके चार हो गए, दो इधर बन गए, फर्स्ट और सेकंड, तो टोटल कितना हो गया बत्तीस और चार छत्तीस, छत्तीस और दो कितना हो गया अड़तीस हो गया। तो अड़तीस तो यहाँ पर सिंपल है, हमारे त्रिभुज बन गए। अब हम बात करते हैं इन दोनों त्रिभुजों के मिलने से भी यहाँ पर आपका ये वाला त्रिभुज बना और इसके उल्टे वाला त्रिभुज बना, तो दो त्रिभुज और क्या ऐड करेंगे तो यहाँ पर चालीस त्रिभुज हो जाएंगे और एक त्रिभुज आपका सबके मिलने से जनरेट होगा, जो कि आपको यहाँ पर नज़र आ रहा है। ये वाला जो त्रिभुज है वो आपके सभी figure को मिलने से जनरेट हुआ है। तो चालीस में हमने एक जोड़ा तो आपके टोटल कितने त्रिभुज हो गए, इकतालीस त्रिभुज हो गए, जो कि आपको ऑप्शन नंबर बी में गिवन है। तो बी हमारा दिए गए क्वेश्चन का आंसर हो जाता है। क्वेश्चन है आपका, अतिथियों से आशा का परिचय कराते हुए भास्कर ने कहा। यहाँ पर भास्कर की बात हो रही है और ये एक लड़की है आशा, उसकी बात हो रही है। तो दोनों के हमने नाम लिख लिए। और दोस्तों आगे क्वेश्चन में कहा गया है उसके पिता मेरे पिता के इकलौते पुत्र है। तो जो आशा है उसके जो पिता है, यहाँ पर हमने आशा के पिता लिखे, मेरे पिता जो भास्कर के पिता है उसके इकलौते पुत्र है। तो यहाँ पर पिता की भूमिका में कौन आ जाएगा, भास्कर आ जाएगा, क्योंकि जो भास्कर के पिता है उसका जो इकलौता पुत्र है वही किसका पिता है, वही आशा का पिता है। तो आशा भास्कर से किस प्रकार संबंधित है, तो ये भास्कर क्या हो गया, आशा का पिता हो गया, तो ये क्या हो जाएगी, इसकी पुत्री हो जाएगी। तो यहाँ पर ये ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर ये करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। क्वेश्चन है लुप्त अंक ज्ञात कीजिए। इसके लिए आपको यहाँ पर चार बाई तीन की एक टेबल गिवन है जिसमें आपका एक नंबर मिसिंग है। ये मिसिंग वाला नंबर आपको फाइंड आउट करना है दिए गए चार ऑप्शन में से। तो यहाँ पर आपने नोटिस किया होगा जो आपका फोर्थ नंबर जो रो है उसकी जो डिजिट है वो यहाँ पर बड़ी है, ऊपर वाले तीनों डिजिट के समूह से। तो यहाँ पर हम देखते हैं टॉप टू हमें बॉटम में यहाँ पर फॉर्मूला लगाना है, जिससे हम इसे आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हमें उनतीस हमें बनाना है सात, आठ और तीन का प्रयोग करके। तो यहाँ पर सबसे पहले अल्टरनेटिव संख्याओं को आपस में गुणा करते हैं। तो सात को हमने तीन से गुणा किया तो सात या इक्कीस हमें प्राप्त हुआ। अगर इसमें बीच वाली संख्या हम जोड़ देते हैं, आठ इसमें हम जोड़ते हैं तो कितना प्राप्त हो जाएगा? उनतीस आपको प्राप्त हो जाएगा। सिमिलर कंडीशन हम आगे लगाते हैं तो चार को हमें तीन से गुणा करते हैं और इसमें सात जोड़ देते हैं तो चार गुणा तीन कितना हो जाएगा? बारह हो जाएगा। इसमें हमने सात जोड़ा तो कितना प्राप्त हो गया? उन्नीस आपको प्राप्त हो गया। सिमिलर कंडीशन आगे लगाते हैं तो यहाँ पर हम x मान लेते हैं तो पाँच को हमने x से गुणा किया और उसमें छः जोड़ा तो कितना प्राप्त होना चाहिए? इकतीस आपको प्राप्त होना चाहिए। तो फाइव एक्स का मान कितना आ जाएगा? छः यहाँ पर प्लस में है, इधर जाके माइनस में होगा तो इकतीस में से हम छः घटा देंगे तो आपको यहाँ पर पच्चीस प्राप्त हो जाएगा। यहाँ पर पाँच एक्स है, एक्स का मान आपको प्राप्त करना है तो पच्चीस में हमें पाँच का भाग देंगे, क्योंकि पाँच इधर गुणा में है तो इधर जाके भाग हो जाएगा तो पचम पच्चीस पाँच बार आपका भाग जाएगा, और x का मान कितना आ गया? पाँच हमारा आ गया, और ये आपको ऑप्शन नंबर सी में गिवन है। तो दोस्तों दिए गए क्वेश्चन का हमारा पांच आंसर हो जाएगा।